हरे कृष्णा। आज हम जिस विषय के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, उस विषय के ऊपर शायद ही हमने कभी कुछ सोचा होगा। विषय का नाम है, क्या हमारे मित्र, हमारे संबंधी दुख का कारण है? Are they the source of misery या सुख का कारण है? और the source of happiness? एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ये है कि हमारे संबंधी, हमारे मित्र हमें खुशी देंगे, सुख देंगे, और इसके चलते हम उनसे बहुत सी अपेक्षाएं रखने लग जाते हैं, बहुत सी एक्सपेक्टेशन होती है उनसे, और ज़्यादातर मौक़ों पर वो हमारी एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं कर पाते और हमें क्या होता है, दुख। हम ये भूल जाते हैं कि हम जितनी अपेक्षा उनसे रख रहे हैं, शायद उतनी ही अपेक्षा वो हमसे रख रहे हैं। कुछ लोग सिर्फ अपने मित्रों से, संबंधियों से सुख पाने की ही अपेक्षा रखते हैं, सुख देने का विचार नहीं आता उनके दिमाग में। हमें ये सीखना चाहिए किनसे? भगवान कृष्ण से। भगवान कृष्ण के जो मित्र थे, जो भगवान को चाहने वाले थे, जिसको भगवान चाहते थे, भगवान हमेशा उनको सुख देने का प्रयास करते थे। भगवान कृष्ण जब वृंदावन के अंदर बांसुरी बजाते थे, तब वह जानते थे कि कौन से समय पर कौन सी ट्यून बजाऊंगा तो वृंदावन वासियों को उसका आनंद मिलेगा। जब भी कभी वृंदावन वासियों के ऊपर कभी खतरा आता था, तब भगवान सबसे आगे रहकर उसके खतरे का मुकाबला करते थे। इसके चलते वृंदावन वासी भी भगवान को इतना प्रेम करते थे कि उनके लिए अपनी जान देने को तैयार थे। भगवान कृष्ण के जो मित्र थे वह जानते थे कि किसी भी परिस्थिति में हम भगवान कृष्ण के पास जाके उनकी सहायता मांग सकते हैं, उनकी आशा रख सकते हैं। कुछ उदाहरण है Mahabharata से, जैसे कि द्रौपदी के जीवन में ऐसे दो मौके आए कि जब उसने भगवान कृष्ण को याद किया और भगवान ने उसकी सहायता की। जब दुशासन ने द्रौपदी का वस्त्र हरण करने का प्रयास किया, तब भगवान ने उसे सहायता दी। और जब दुर्वासा मुनि अपने एक हजार शिष्यों को लेके पांडवों की कुटिया पे गए अतिथि बनकर, तब भी भगवान कृष्ण ने उनकी सहायता की। Mahabharata के युद्ध में जब अर्जुन दुविधा में पड़ गया कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, जबकि उसके गुरु वहां पे उपस्थित थे, फिर भी बजाय उसके वो गुरु के पास जाए, वो कृष्ण के पास गया। अर्जुन कृष्ण के पास जाके, कृष्ण की शरण में जाके कृष्ण से गुहार लगाई कि भगवान मुझे बहुत कंफ्यूजन है, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, तो आप कृपया मेरी सहायता कीजिए। तब भी भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता सुनाई, जो आज भी पाँच हजार साल के बाद भी हम लोग रोज़ पढ़ते हैं और उसमें से रोज़ नई सीख लेते हैं। यहाँ तक कि युधिष्ठिर जी ने भी Mahabharata के युद्ध जीतने का श्रेय भगवान कृष्ण को दिया। भगवान कृष्ण ने जब भी कभी किसी राज्य के ऊपर विजय हासिल किया, तब वह राज्य के सिंहासन को जीतने के बजाय उन्होंने अपने प्रियजनों के हृदय जीतने पर ज़्यादा विश्वास रखा।
वो चाहे हस्तिनापुर हो, चाहे मथुरा हो या मगध हो, उन्होंने हमेशा अपने प्रियजनों को पहले प्रेफरेंस दिया। जब आप दूसरों की इच्छाएँ, ज़रूरतें और पसंद नापसंद के बारे में सोचेंगे, तब आपको आपकी इच्छाएँ, ज़रूरतें और पसंद नापसंद के बारे में सोचने का ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। जब व्यक्ति अपनी इच्छाएँ, ज़रूरतें या चिंताओं के बारे में ज़्यादा सोचता है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करता है, तब व्यक्ति डिप्रेशन में चला जाता है। पर व्यक्ति जब दूसरों की चिंताएँ, दूसरों की ज़रूरतें और दूसरों की इच्छाओं के बारे में सोचता है, तब वह व्यक्ति समाज के लिए एक आदर्श व्यक्ति बन जाता है। वह व्यक्ति इतिहास में अपना नाम छोड़कर जाता है। ऐसे कई लोग हैं जो सेल्फिश है, जब सिर्फ खुद के बारे में सोचते हैं, उनको उनके जाने के बाद कोई याद नहीं करता है ना। वो जब होते हैं दुनिया में तब भी उनको कोई याद नहीं करता, क्योंकि वो सिर्फ सेल्फ सेंटर्ड है। पर व्यक्ति जब दूसरों के बारे में सोचने लगता है तब उसको अपने आप खुशी मिलती है। क्यों? क्योंकि दूसरे लोग भी इसे खुश करना चाहते हैं। जैसे छोटी सी एक लहर समंदर में सुनामी ला सकती है, ठीक वैसे ही हमारा एक छोटा सा प्रयास हमारे पास खुशियों की लहर लेके आएगा। हमारे अपने लोग, हमारे प्रियजन हमारे प्रति अपने आप खींचे चले आएंगे और वो हमें सुख प्रदान करेंगे। तो हम हमारा सुख बढ़ाना चाहते हैं, खुशी बढ़ाना चाहते हैं चाहते हैं तो हमें ये देखना पड़ेगा कि मैं कितनों की खुशी बढ़ा रहा हूँ। अगर हम सिर्फ अपने आप के बारे में सोचेंगे तो हम कभी खुश नहीं रह पाएंगे। जब व्यक्ति आध्यात्मिक ज्ञान रखता है तो उसे चाहिए कि वह यह ज्ञान लोगों के पास पहुंचाए। जब वह लोगों के जीवन में खुशी लाने का प्रयास करेगा तब उसकी खुशी अपने आप बढ़ने लगेगी। ये सीक्रेट है। तो हमें चाहिए कि हम खुद आध्यात्मिक ज्ञान ले, जैसे कि भगवद गीता, श्रीमद् भागवतम, ऐसे ग्रंथों को पढ़े, पुराणों को पढ़े, और वह यह आध्यात्मिक ज्ञान हम लोगों के पास पहुंचाए तो हमें और खुशी मिलेगी। हमारी खुशी अपने आप बढ़ती जाएगी। जितना हम लोगों को खुश करने का प्रयास करेंगे, लोग उतना ही हमें खुशी देंगे। तो आइए हम ये खुशी के सर्कल में एक छोटा सा हिस्सा बनते हैं। आशा रखता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। हरे कृष्णा।